पंडेल से रीवा पहुची श्रमिक ट्रेन मद्र प्रदेश के श्रमिकों को लेकर लॉकडाउन के बाद पहली बार बुल्जार हुआ रीवा रेलवे स्टेशन नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस नेटवर टुडे मैं जीशान जाविद आपके साथ रास्ते में पढ़ने वाले स्टेशन जैसे खंडवा, जबलपुर, सतना में भी श्रमिक ट्रेन नहीं रुकी अब उनको बस मार्ग से वापिस भेजा जाएगा देखिए यह रिपोर्ट लागडाउन के बाद पहली बार आज रेलवे स्टेशन का नजारा बदलेगा अभी आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, प्लेट फॉर्म खाली है, यहाँ बॉम्बे से चल कर रीवा आने वाली बस ट्रेन, कुछ ही पलों में यहाँ पर आने वाली है सारी तैयारियां मुकमल कर ली गई है, जैसे कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर सोसल डिस्टेंसिंग के लिए जगे जगे पर स्पार्ट बना दिये गए हैं, इन्हीं स्पार्टों पर आपको खड़े होना है लगतार सुरक्षा के इंतजाम, तमाम वो इंतजाम किये जा रहे हैं, जो कि यहाँ पर के लोगों के जरूरी है यहाँ पर एन्नाउंस करने के लिए अलग से एक साउंड सिस्टम लगाया गया है, हलाकि रेलवे के पास साउंड सिस्टम अपना खुद का होता है लेकिन आज यहाँ पर नए तरीके से रिलवे में एक प्लेटफॉर्म के अंदर साउंड सिस्टम लगाया गया है, जो साउंड सिस्टम यहाँ से आने जाने वालों को एन्नाउंस करेगा मैं आपको बता दूँ, लगबख बारासो से जादा लोग मद्परदेश के रहने वाले आज पनवेल से चलकर रीवा आ रहे हैं, लागडाउन के बाद आज यह स्टेशन बस कुछ ही पलों में गुलजार होने वाला है निश्चित रूप से यहाँ का इंतजाम इस समय काफी बेतर है, हर वेक्ति अपने आप लगा हुआ है, आई टियो चाई विवागों, पुलिस विवागों, रेलवे विवागों, सब अपनी अपनी जिम्मेदारी महसूस कर रहे हैं और लगतार यहाँ पर अपनी अपनी व लोग सवार थे, इसकी जानकारी हम आपको जरूर देंगी, वह अभी नगर कुली सदिक्षक सिवेन सिंग के द्वारा, आईए आपको सुनाते हैं, नगर कुली सदिक्षक रिवा क्या कुछ बता रहे हैं, इस ट्रेन में मद्द ब्रदेश के तमाम जिनों के लोग सवार है जिसको लेकर रिवा के लोगों में भी सुबह से पहचे नहीं थी नवासी लोग हैं, इसके बाद पन्ना जिले से काफी लोग हैं, करीव 114 लोग पन्ना जिले से हैं, फिर खंडवा से 112 लोग हैं इसके लाब आगरमालवा, अनूपपूर, बालाघाट, बैतूल, भिंड, भोपाल, बुर्हानपूर, छतरपूर, छिंडवाड़ा, दमो, दतिया, देवास, भार, दिंडवरी, गौलियर, हर्दा, इंदवर, जवलपूर, कटनी, खंडवा, खरगोन, मनला, मंसाओर, मुर प्रिवा आ रही है, तो वहां के लोगों को वहीं क्यों नहीं उतारा गया, बस से भेजे जाने का क्या तुक था, नगरवाशियों में बैचेनी का या अलम था, वह कोरोना वाइरस से संक्रमित लोगों की इंट्री या संदिक्दों की इंट्री शहर में नहीं चाहते थे, इसके लिए कुछ समाज से विए उन्हें मास खरीदा और नगरपुली सदिक्चक तक पहुचा दिया, उन सभी के लिए जो ट्रेन से आ रहे थे, मास पहुचाने वाले विजय निगम से हमने बात की, जैसे ही ग्यात हुआ कि आज भोपाल से बामबे से एक ट्रेन चलकर रीवा रही है, उसमें बहुत सारे स्रमिक हैं, जो रीवा रहे हैं, तो चुकि बामबे रेड जोन का एरिया है, और बामबे के विसे में ये कहा जाता है कि अत्यनत प्रभावी छेत्र है करोना से, तो उ असी उम्मीद की जाती है कि पूरे लोगों का परिछड करना उचित संभव नहीं हो पाएगा, इसलिए हमने ये पहल करते हुए CSP से बात करने के उपरांति ये निर्णा निकाला कि जितने लोग आ रहे हैं, उनको सब को एक-एक मास्क दिया जाए, जिससे उम्मीद करते ह हैं कि जो वाइरस सो परसेंट फैलना है तो सकतर परसेंट ही फैलेगा, ट्रेन में आने वाले और उनको कहां किस तरीके से पहुचाने की वेवस्ता, आटियो विवा कर रहा है, हमने यह विच्छाने का प्रयास किया, इसके लिए हम जा पहुँचे, आटियो रिवा मनिस्त पर्टी के पास, इसमें अपने मद्यप्रदेश के विभिन जिलों के यात्री हैं, जैसे सरवाधिक यात्री आपके रिवा के हैं, शतना, सीधी, सिंग्रॉली, खंडवा, खरगौन, हर्दा, बैतूल, और इंदौर, धारतक के यात्री हैं, इसमें, स्वीपूरी, भिंड, धुंदलास ही गई है, इसका सीधार से मुंबई से रिवा ट्रे, हमारी टीम ने भी ट्रेन आने के पहले रिवा इस्टेशन का जाजा लिया, देखिए रिवा रेलवे इस्टेशन की इन यात्रियों को लिकर क्या तेयारी थी, रिवा रेलवे इस्टेशन के बाहर इस समय म हम आपको वह द्रिष्ट भी दिखाएंगे लेकिन हम उसके पहले कुछ बारे में बातचीत करेंगे आपको कुछ जानकारिया देंगे सबसे ज्यादा सवारी रीवा शहर किये उसके बाद सतना के तमाम विजा जी क्या आपको लगता मद्ध प्रदेश के लोगों को रीवा त तो एक निश्चित पॉइंट बनाया गया है रीवा रीवा से ही पूरे प्रदेश के यात्रियों को यहां से अलग-अलग बसों में लेकर जाया जाएगा एक खास बात जो यहां पर देखने को मिली रेलवे प्रसासन ने यह इंतिजाम जो किये थे या तो कहें कि एक पुक जिलों के यात्रियों को बसों में भर कर भेजा जाएगा उसमें अगर हम बात करें सतना की सिंगरोली की सीधी की या फिर आगर मालवा जो कि भोपाल और इंदोर से काफी नस्दीक था वहां पर इटारसी की बात करें अगर तो इटारसी इस ट्रेन के रूट में ही पड़ा कटनी मईहर लेकिन इन जगहों पर ट्रेन को नहीं रोका गया और रीवा लाय जा रहा है चुकि यहां से ही सभी यात्रियों की स्केनिंग होगी यहां पर और फिर अलग-अलग बसों में सवार करके उनको यहां से भेजा जाएगा विजे जी एक बड़ा सवाल जैसा कि अभी आपने कहा कि रीवा लास्ट पॉइंट है यहां पर सारे लोगों को लाना चाहिए स्केनिंग होगी तो यह बताईए जैसे ट्रेन पन्वेल से चली खंडवा होके निकलेगी अगर ट्रेन को खंडवा में रोक दिया जाता खंड तो यह अगर उससे आने जाने का समय बसता जो इस समय पैसे की सबसे बड़ी समस्या है रीवा से वहां तक के यात्रियों को ले जाने का भाड़ा भी बसता क्या इसमें आप इस तरय देखते हैं यह आपको लगता है कि ठीक है इस बिल्कुल यह एक चौकाने वाला कहना चा आना पड़ रहा लेकिन यहां पर ये बात समझ में नहीं आ रही कि जब यात्रियों से ही किराया वसूला जा रहा है और यात्रियों को पैसे देने पड़ रहे हैं ऐसी स्थित में इस आखरी पॉइंट पर यात्रियों को क्यों लाया जा रहा है जबकि प्रदेश के अन्य जि यह समझ से परे है या तो यात्रियों को ठग रहा है रेलवे या तो फिर अपना मुनाफ़ा कमाने के लिए ये उनकी एक सोची समझी रणी थी है रेल्वे या तो मुनाफ़ा कमा रहा है या यात्रियों को परिशान कर रहा है पता नहीं क्या सोच के रेल्वे ने ये निर्णे लिया शायद आम आदमी के दिमाग में ये बात नहीं आएगी विज़ा जी एक सवाल और है जैसा कि अब प्रवासी लगातार आ रहे है बग सारे लक्षण पाए जा रहे हैं अब देखा जा रहा है यह तो तैय होगा जाच रिपोर्ट के आने के बाद वह कुरोना पास्ट्यू है वह लड़की या नहीं लेकिन सूरत से आने वाले ये लक्षण क्या आपको नहीं लगता कि यहां के लोगों में जबकि ये green zone में कुछ डर पैदा करेगा बिलकुल डर क्या यहा पर ये अचमभबी है और जैसा कि आप ये जानते हैं कि महाराष्ट यानि कि red zone से ये यात्रियों का काफिला आ रहा है यानि कि red zone से green zone पर यहां पर लाकर पटकना और फिर यहां से scanning करके अलग-अलग सहरों और जिलों में लेकर जाना निश्चित तोर पर रस्ते में जो root पढ़ेंगे green zone को प्रभावित करने वाला होगा चुकि अगर हम बात करें जिस तरह से अभी गुजराज से red zone से जो यात्री आये थे उसमें से कई corona positive मिले कई इलाकों में वो पहुँचे और वहां पर अपने चपेट में कई लोगों को ले रहे हैं अगर हम सहडोल की बात करें तो सहडोल में भी पूने और अलग-अलग प्रदेसों से लोग आये थे और वो corona positive हुए तो green zone सहडोल आज green zone से वो red zone की तरफ जा रहा है ऐसे ही अगर हम बात करें कि रीवा रीवा जहां पर corona के कोई पेसेंट नहीं थे अचानक डाक्टर सिंगहल दिल्ली से आये और उसके बाद यहां पर दो पेसेंट हो गए गुजराच से प्रवासियों का काफिला आया और उसके बाद और भी संख्या यहां पर बढ़ने लगी एक बच्ची का corona positive का संदे है इसके साथ उसके परिजन भी corona positive हो सकते हैं ऐसे में यहां पर जिस तरह से green zone में यात्रियों को लाकर प्रभावित करने का काम किया जा रहा है निश्चित खत्रे की घंटी है रीवा green zone में है बाहर के लोग आ रहे हैं और खास तोर से मैं अपने दर्शकों को बता दूँ पनवेल बॉमबे का अंतिम छोर है वहां से य यहां से वो बस में बैठ कर अपने अपने शहर की और रवाना होगे खुदा ना खासता अगर कोई positive patient आ गया तो एक बार फिर से रीवा के लोग भैवीत होंगे वैसे भी डॉक्टर सिंगल और आजी जो बच्ची और उपर वाला ही उस रीवा को बचा सकता है बच्ची ना पाए जाए लेकिन यह तो निसकर्स रिपोर्ट आने के बाद ही तैय होगा इस तरीके की तमाम बातें जो की सासन की जो विवस्ता है यह कता ही नहीं समझ में आई खंडवा खंडवा से यह ट्रेन निकलने वाली है खंडवा का यात्री यहां तक क्यों यह एक बड़ा स हमने यह करके दिखाया है और आगे भी करके दिखाएंगे घर पर रहे सरकार के दिए दिशा निर्देशों का पालन करिए अपना बहुत-बहुत ख्यार रखिए अपने मेजमान जिशान जावेद को दीजे इजादत नमस्कार प्रेंचे बड़ुत